Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 14th of April 2024. तो गाइस आज है तारीख 14 अप्रैल 2024 और है संडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education UPSC. As you can see guys, आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। नाउ आज के डिस्कशन को हम डायरेक्टली शुरू करने वाले हैं, क्योंकि आज संडे है तो संडे में जो Newspaper आता है हमारा उसमें आर्टिकल्स बहुत कम होते हैं काम के। जैसे संडे को एडिटोरियल वगैरह कोई आता ही नहीं है। साइंस एंड टेक का पेज है तो वहाँ पर एक आर्टिकल है हेपेटाइटिस को लेकर जो इंपॉर्टेंट है, बट हुआ क्या कि कल के वीडियो में हमने बहुत ही ज़्यादा डिटेल से हेपेटाइटिस के बारे में डिस्कशन किया, लेकिन फिर भी फ्रंट पेज से लेकर लास्ट पेज तक अगर आज का Newspaper उठाते हो तो दोस्तों आपको ऐसे बहुत सारे टॉपिक्स मिलेंगे, यानी कि 10 से 15 आर्टिकल मिल जाएंगे जो कि ईरान और इसराइल के डिस्प्यूट के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं। तो क्या है ये पूरा मैटर, आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। अभी कुछ दिनों पहले से, लगभग 1 अप्रैल की बात है, 1 अप्रैल के बाद से लगातार इंटरनेशनल मीडिया में आर्टिकल्स पब्लिश हो रहे थे कि क्या IRAN ISRAEL पर अटैक करेगा। अच्छा, ये क्या मामला हो गया कि ईरान इस पूरे मुद्दे में उतर आया है, अभी आगे मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो सवाल ये उठ रहा था और कल शाम मैंने एक वीडियो अपलोड भी किया था जिसमें बताया जा रहा था कि यूएस की साइड से रिपोर्ट आई है और उस रिपोर्ट में मेंशन किया है कि 24 से 48 घंटों में IRAN ISRAEL पर अटैक करने वाला है, और वह रिपोर्ट दोस्तों सच साबित हुई, ईरान ने इसराइल पर अटैक कर दिया। अब जब सुबह से आप देख पाओगे लगातार सभी न्यूज़ आर्टिकल्स पब्लिश हो रहे हैं, सभी जगह पर लाइव सेशंस आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अब ये पूरा मामला है क्या, कैसे इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो चुकी है और आने वाले समय पर कितना और बवाल होने वाला है। अभी दोस्तों यहाँ पे इंडियंस से भरा हुआ जो जहाज़ है, 17 इंडियंस एक जहाज़ में, उसको इसराइल ने अभी कैप्चर कर लिया, उसको जब्त कर लिया है। तो ये कितना इंपैक्ट डालेगा, इंडिया के ऊपर क्या असर पड़ने वाला है, बहुत सारी चीज़ें हैं इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर जानने के लिए, इसको ध्यान से सुनते हुए चलना। तो जैसे आप देख पाओगे इसराइल का ही आर्टिकल है, इसराइल की मीडिया में यहाँ पर मेंशन किया गया है इसराइल के जो डिफेंस फोर्स है उन्होंने ये बोला कि ईरान ने 200 से ज़्यादा मिसाइल्स और जो ड्रोन्स हैं वो दागे ईरान के ऊपर, सॉरी इसराइल के ऊपर। अब दोस्तों यहाँ पर यह भी पता चलता है कि इसराइल ने ज़्यादातर जो अटैक था उसको इंटरसेप्ट कर दिया, हवा में ही उड़ा दिया। 80% यहाँ पर जो मिसाइल्स या ड्रोन्स थे उनको हवा में ख़त्म कर दिया, क्योंकि इसराइल का डिफेंस सिस्टम काफ़ी स्ट्रांग है। बट यहाँ पे बताया जा रहा है फिर भी सभी अटैक नहीं रोक पाया, बहुत सारे जो मिसाइल्स है वो सीधा जाकर यहाँ पे इसराइल की धरती पर गिरते हैं, जिसकी वजह से इसराइल के डिफेंस इसराइल के डिफेंस फोर्स का कहना यह है कि इनका जो बेस है वहाँ पर थोड़े बहुत जो डैमेजेस हैं वो हमको यहाँ पे नजर आए।
तो ये वहीं के आर्टिकल्स के थ्रू मैंने आपको यहाँ पे समझाया। अब दोस्तों मैटर क्या है ये देखो, बताया जा रहा है ईरान ने यहाँ से बहुत सारे जो ड्रोन्स हैं, मिसाइल्स हैं, वो यहाँ पे लॉन्च कर दिए। किसकी तरफ? इसराइल की तरफ। ठीक है, अब पहला क्वेश्चन हमारे दिमाग में ये आएगा, ऐसा क्यों? मतलब ईरान क्यों उतर गया इस पूरे के पूरे वॉर के अंदर में? ईरान को क्या जरूरत पड़ गई? तो दोस्तों इसके पीछे का जो रीजन है जरा वो समझिए। इसके पीछे का रीजन है एक अप्रैल, फर्स्ट अप्रैल की बात है। फर्स्ट अप्रैल को होता क्या है कि इसराइल ने सीरिया के अंदर एक एम्बेसी है, वो एम्बेसी ईरान की थी दोस्तों। उस एम्बेसी पर इसराइल ने अटैक किया जिसमें कुछ लोगों की जान गई, रिपोर्ट्स का कहना है। ईरान के यहाँ पर कुछ ऑफिशियल्स की जान गई उस एम्बेसी के अंदर में। तो ईरान ने यहाँ पर सीधा सीधा बोला कि इसराइल ने ये फालतू में हमारी एम्बेसी को उड़ाया। और इसके बाद होता यह है कि ईरान के जो सुप्रीम लीडर है जिनका नाम है आयतुल्लाह अली खामेनेई, ये वो पर्सन आपको देखने को मिलेंगे। इनका ये स्टेटमेंट आया कि इसराइल मस्ट बी पनिश्ड और ईरान जो है इसका बदला लेगा कि हमारी एम्बेसी आपने सीरिया में कैसे उड़ाई। और इसके बदले के तहत यहाँ पर उन्होंने खुद यहाँ पर मेंशन करा था, रिपोर्ट्स का ये कहना था कि ईरान जो है थोड़ी देर में बहुत सारे ड्रोन और मिसाइल अटैक कर सकता है कुछ घंटों के अंदर अंदर, ये खुद यहाँ पर इसराइल की मीडिया मेंशन कर रही थी। अब दोस्तों ये जो पूरा का पूरा डर बना हुआ था, ये जो पूरा पैनिक बना हुआ था, वो रियलिटी में पूरी तरह से बदल गया और यहाँ पर देखने को मिला आखिरकार ईरान ने जो है इसराइल के ऊपर ये अटैक किया। और दोस्तों ये इस ये जो वीडियोस हैं सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आपको नजर आएंगे। इसराइल की डिफेंस फोर्स ने अपने ट्विटर हैंडल पर भी ये अलग अलग वीडियोस डाले हैं। ये फोटो वो है, यहाँ पे दिख रहा है कि ईरान के जो इस तरीके से मिसाइल्स हैं वो इसराइल पर गिरते हुए नजर आ रहे हैं। ठीक है, ये यहाँ पर देखने को मिलेगा। सिचुएशन ये हो चुकी है कि ईरान कहीं ना कहीं जब से यहाँ पर उतरा, इसने पूरे दुनिया को एक नए वॉर की तरफ खड़ा कर दिया है। एक नया वॉर सा हमको यहाँ पे नजर आ रहा है। ये नया वॉर बहुत खतरनाक हो सकता है। वर्ल्ड वॉर थ्री असल की शुरुआत यहाँ से हो सकती है। आपने रशिया यूक्रेन के समय बहुत आर्टिकल देखे होंगे कि वर्ल्ड वॉर थ्री शुरू हो सकता है, बट यहाँ पर एक असली वॉर देखने को मिल सकता है। और दूसरी चीज दोस्तों, यहाँ पे अगर आप देखोगे अमेरिका की, तो अमेरिका कहीं ना कहीं यहाँ पे यूएस एक जोकर सा बनकर रह गया है। क्योंकि जो बाइडन से यहाँ पे जब क्वेश्चन पूछा गया कि भाई यहाँ पर ईरान जो है वॉर अटैक कर सकता है इसराइल के ऊपर, आप इस पर क्या करोगे, तो वो मना करते हैं। जो बाइडन कहते हैं नहीं नहीं, इसराइल ईरान को जो है ये वॉर नहीं करना चाहिए, इसराइल सॉरी जो ईरान है उसको ये अटैक नहीं करना चाहिए। तो जो बाइडन यही कह रहे हैं, इन्होंने यही स्टेटमेंट दिया था कि ईरान ना अटैक करे तो अच्छा है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर ईरान जो है वो ये सोच के इसने अटैक किया, जो करना है कर लेना, लेकिन यहाँ पर यह अटैक हुआ। अब इस अटैक होने के बाद में इसराइल के ऊपर यहाँ पे दबाव बनेगा। ऑब्वियस सी बात है कि जो इसराइल है वो ये अटैक ना करे, क्योंकि रिटेलिएशन में डेफिनेटली इसराइल अटैक करने वाला है। ये हम लोग कह सकते हैं, ये हम लोग जो इसराइल के पुराने स्टेप्स उठाए गए हैं उसके थ्रू यहाँ पे समझ सकते हैं।
ठीक है, क्योंकि इसराइल ने बोला कि ये बहुत बड़ा अटैक था। इनका कहना यह था कि 200 क्या 300 से ज़्यादा ईरानियन ड्रोन्स, मिसाइल्स, ये सारी चीज़ें हमारी तरफ आ रही थी और इसमें से बहुत सारे जो अटैक्स है उसको इंटरसेप्ट किया, हवा में उड़ा दिया, लेकिन फिर भी थोड़े बहुत माइनर डैमेजेस यहाँ पर देखने को मिले। और यहाँ पर दोस्तों ईरान का, सॉरी ईरान कह रहा हूँ, इसराइल का जो ये एरो डिफेंस सिस्टम है इसकी काफ़ी ज़्यादा चर्चाएं होंगी, क्योंकि ये इसराइल का एरो डिफेंस सिस्टम है जिसने हवा में इस तरीके से रॉकेट्स को ख़त्म किया और इन्होंने अपनी टेरिटरी को थोड़ा सा सिक्योर किया, बट फिर भी कहना पड़ेगा काफ़ी डैमेज हुआ है। और ईरान ने यह अटैक करके दिखाया है। भले ही चाहे यूरोपियन यूनियन क्या बोलता रहे, यूएसए क्या बोलता रहे, कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, ईरान ने जो बोला वो करके दिखाया। लेकिन दोस्तों ये जो वॉर है ना, या यह युद्ध हो रहा है, इसका एक बहुत बड़ा असर देखने को मिलेगा पूरे वर्ल्ड पे। ये हमने रशिया यूक्रेन के वॉर से देखा। ऑलरेडी जो ऑयल के प्राइसेस है वो कितने ज़्यादा हो गए थे, ये यहाँ पे नज़र आए। अभी भी ऑयल के प्राइसेस बहुत ज़्यादा हैं अगर हम उसको कंपेयर करें कुछ प्रीवियस ईयर से। तो ये जो एक नया वॉर है इसको लेकर यहाँ पे यूनाइटेड नेशन के जो चीफ हैं एंटोनियो गुटेरेस, इनका कहना यहाँ पे यह है कि ईरान का जो यह अटैक है इसराइल के ऊपर में, अगर ये होता है, ये इन्होंने यहाँ पर मेंशन किया है कि जो ये अटैक हुआ है, ये जो पूरा वॉर है, ये कहीं ना कहीं हमारी दुनिया अफोर्ड नहीं कर पाएगी। एक और युद्ध की वजह से इंटरनेशनल लेवल पर बड़े क्राइसिस आ सकते हैं। इवन यहाँ पर रिपोर्ट्स का कहना यह है कि जो ईरान इसराइल वॉर है इसकी वजह से जो कच्चा तेल है, जो इंटरनेशनल मार्केट में कच्चा तेल बिकता है, जिसको हम परचेज करके लाते हैं, फिर उसको रिफाइन करते हैं, जिससे पेट्रोल और बाकी सारे जो यहाँ पर प्रोडक्ट्स हैं वो हमको मिलते हैं। तो ईरान इसराइल के इस वॉर की वजह से जो ये कच्चा तेल है वो हंड्रेड डॉलर पर बैरल के आसपास हो जाएगा। इसकी वजह से पैनिक क्रिएट हो जाएगा, दुनिया भर में ऑयल के प्राइसेस बहुत ज़्यादा हाईएस्ट लेवल पर होंगे। तो ये कहीं ना कहीं एक टेंशन वाली बात है। साथ ही साथ में अभी आर्टिकल सुबह यहाँ पे पब्लिश हुआ है छः बजे के आसपास कि इस पूरे टेंशन के अंदर जैसे ही यहाँ पर ईरान ने जो अटैक किया, अब सिचुएशन गंभीर हो चुकी है, क्योंकि यूएस का दबाव है इसराइल पर कि भाई जो इसराइल है वो अटैक ना करे, बट इसराइल नहीं सुनने वाला अमेरिका की भी। इवन यहाँ पर जो अमेरिका है उसका स्टेटमेंट यह है कि जो बेंजामिन नेतन्याहू हैं, जो आज के समय पर इसराइल के लीडर हैं, वो कहीं ना कहीं अमेरिका को भी घसीट लाए इस पूरे वॉर के अंदर में, और कहीं ना कहीं यहाँ पर इसका जो इम्पैक्ट है वो डिजास्टरस हो सकता है। लेकिन वो होगा क्या, ये आज शाम के बाद पता चलेगा, क्योंकि आज शाम संडे है ना, आज शाम चार बजे के आसपास एक मीटिंग होने वाली है। ये आप देख पाओगे यूएस के प्रेसिडेंट हैं, इनका कहना यह है कि एक जी सेवन लीडर की मीटिंग होगी, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की एक इमरजेंसी मीटिंग होगी आज शाम चार बजे, जिसमें ईरान भी प्रेजेंट होगा, सॉरी इसराइल प्रेजेंट होगा, और देखते हैं कौन कौन प्रेजेंट होगा। जिसके बाद सारी की सारी जो डिटेल्स है हमारे सामने आएंगी, फिर देखेंगे एग्जैक्टली क्या हमारे सामने निकल कर आया है।
और जो ये वॉर की स्थिति बनी है, इसमें जो यूरोपियन लीडर्स हैं इनके अलग अलग स्टेटमेंट्स आपको देखने को मिलेंगे। जैसे अगर आप देखोगे तो यूके के प्राइम मिनिस्टर ऋषि सुनक ऋषि सुनक जी, उनका कहना यह है कि जो ये ईरान ने अटैक किया है ये रेकलेस है, डिस्टेबलाइजिंग है, इसकी ज़रूरत नहीं थी जो ये अटैक हुआ है, जिसकी वजह से सिचुएशन और एस्केलेट होगी और बढ़ेगी कम होने की बजाय। ऐसे यूरोपियन काउंसिल के जो प्रेसिडेंट हैं सब ने ईरान की अभी के समय पर निंदा की है, ये अटैक नहीं करना चाहिए था, ये अटैक बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकता है आने वाले समय पर। अब दोस्तों सिचुएशन क्या होती चली जा रही है ज़रा इसको देखो। हुआ यहाँ पर यह है कि ऑब्वियस ही बात है, अब जैसा जैसा होता रहेगा इनके आसपास के समुद्र के वाले एरिया से, क्योंकि आपको पता है इन जहाज़ निकलते हैं और ईरान और इसराइल के बीच में पिछले पाँच सालों से जहाज़ों को लेकर काफ़ी बड़ा डिस्प्यूट है, है ना। ईरान का कहना यह है कि पिछले पाँच सालों में कई सारे जहाज़ है जिसको इसराइल ने हमारा अटैक किया है, है ना, उसको जब्त किया है। तो जहाज़ों को लेकर डिस्प्यूट चल रहा है दोनों के बीच में डेफिनेटली। तो अभी सिचुएशन यह है कि इसराइल का एक एसोसिएशन था जहाज़ से, मतलब कि एक जहाज़ आ रहा होगा ईरान के पास से जिसका थोड़ा सा लिंक है इसराइल से। अब होता यह है कि दोस्तों ईरान ने उस जहाज़ को जब्त कर लिया है और उस जहाज़ में सत्रह इंडियंस प्रेजेंट हैं। तो इंडिया के लिए यहाँ पर एक बहुत बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन यहाँ पर देखने को मिल रहा है, आप सीधा सीधा ये कह सकते हो। अब इंडिया को यहाँ पर जो अपना स्टेटमेंट है वो किस बेसिस पर देना पड़ेगा ये आगे जाकर थोड़ा सा मैटर करेगा। सबसे पहले अगर आप यहाँ पर दोस्तों ये देखोगे तो ये जो जहाज़ है इसका नाम है एम सी एस एरीज। तो ये जहाज़ का थोड़ा सा लिंक बताया जा रहा है, यानी इसराइल का एक छोटा सा लिंक है इस जहाज़ के साथ में जिसको ईरान ने जब्त किया, जिसमें सत्रह इंडियन नेशनल्स हैं। इंडियन नेशनल के साथ साथ यहाँ पे कुछ और मेंबर्स भी आपको देखने को मिलेंगे। पाकिस्तान के भी दो लोग हैं, रशिया का एक है, प्लस चार फिलिपिनोज भी आपको देखने को मिलेंगे। तो अब प्रॉब्लम ये आती है कि इंडिया क्या करता है, इंडिया को यहाँ पर ये पूरा जहाज़ कैसे छुड़ाना होगा, कैसे यहाँ पे सत्रह इंडियंस को वापस लेकर आना होगा। क्योंकि ये वीडियो जो वायरल हुई है, इस वीडियो में आप देख पाओगे किस तरीके से हेलीकॉप्टर का यूज़ करके, है ना, ये वीडियो आप देख पाओगे यहाँ पर दिखाया जा रहा है किस तरीके से जो हेलीकॉप्टर उसका यूज़ करके स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज के पास में ये जो वेसल है इसको जब्त कर लिया गया, पकड़ लिया गया। आज के समय पर ये जो पूरा वेसल है ये ईरान के अंडर में है। तो डेफिनेटली इंडिया के लिए यहाँ पर एक कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन ये बन जाती है। दूसरी बात एक और ध्यान रखिएगा, ईरान ने जो ये इसराइल पर अटैक किया है ना, इसको एक नाम दिया है, एक ऑपरेशन दिया, एक ऑपरेशन का नाम दिया है जिसका नाम है ऑपरेशन ट्रू प्रॉमिस, सच्चा वादा। यानी जो ईरान ने बोला था वो यहाँ पर करके दिखाया है, ये आप कह सकते हो। तो ऑपरेशन ट्रू प्रॉमिस का नाम दिया गया है। क्वेश्चन आपसे बन सकता है कि recently operation true promise news में था, ये कौन से कौन से देश को लेकर न्यूज़ में था, उन देशों के नाम आपको पता होने चाहिए। और जैसे मैंने आपको बताया कई सारी कंट्रीज यहाँ पर इसराइल को रोकने की कोशिश करेंगी, बट इसराइल रुकने वाला है नहीं।
क्योंकि जैसे ही यहाँ पर ईरान ने इनका जो जहाज़ है उसको जब्त किया, मतलब थोड़ा बहुत लिंक था इसराइल के साथ में, इसराइल ने यहाँ पर कॉन्सिक्वेंसेस की एक वार्निंग दी है कि भाई जितना ज़्यादा यहाँ पर ये वॉर बिगड़ता चले जाएगा इसराइल फिर रिएक्ट करेगा। और ये बात आईडीएफ खुद भी मेंशन कर चुका था पहले ही। मैं आपको दिखाता हूँ कई सारे जो आर्टिकल्स हैं वो आईडीएफ को लेकर पब्लिश हुए थे। एक सेकेंड रुको, यहाँ पर आपको ये नज़र आएगा कि इसराइल का यहाँ पर मीडिया है, इनकी जो डिफेंस फोर्स उन्होंने ये बोला कि ईरान अगर इस प्रकार का अटैक करता है और अगर ये चूज़ करता है कि अगर इन्हें सिचुएशन बढ़ानी है, एस्केलेट करनी है, वॉर को इंक्रीज़ करना है, तो इसके लिए ईरान को यहाँ पे कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़ेंगे, खामियाजा भुगतना पड़ सकता है ईरान को भी। इसी बेसिस पर बोला जा रहा है। इसी वजह से यहाँ पर दुनिया भर की कंट्रीज आज के समय पर थोड़ी कंसर्न हैं, चिंतित हैं कि भाई इसराइल को रोकना होगा। अगर ये शांति से बैठ के मामले को निपटा लेते हैं तो वेस्ट एशिया में शांति बनी रहेगी, अदरवाइज़ यहाँ पर एक नया वॉर देखने को, को हमको मिल सकता है। ठीक है, ये बात यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। अब दुनिया भर क्या कर रही हैं कंट्रीज़, उन्होंने जैसे मैंने बोला कल भी आपको पढ़ाया था इसके बारे में कि इंडिया ने भी एक एडवाइजरी जारी कर दी है ईरान और इसराइल को लेकर कि भाई कोई भी इंडियंस ईरान और इसराइल में आज के समय पर बिल्कुल भी ना जाएं, और जो इंडियंस प्रेजेंट हैं वहां पर उन दोनों देशों के अंदर में वो हमारी एम्बेसी के साथ में कांटेक्ट रखें, ताकि अगर ये वॉर और विवाद और इंक्रीज होता है तो उस बेसिस पर उनको सिक्योरली इंडिया लेकर आया जा सके, उनकी जान बचाई जा सके। तो इंडिया ने खुद एडवाइजरी जारी की और एडवाइजरी जारी करते ही करते दोस्तों होता क्या है, जो एयर इंडिया की फ़्लाइट है उन्होंने क्या किया, ईरान का जो एयर स्पेस है उसको अवॉइड ही कर दिया। यानी कि जो एयर इंडिया है उन्होंने ईरान के ऊपर से उड़ान ही नहीं भरी, दूसरा रूट अपनाया। और कई सारी कंट्रीज ऐसा कर रही हैं। जर्मनी ने अपनी एयरलाइंस को भी बोल दिया है कि भाई आप ईरान के ऊपर से उड़कर मत जाना, ठीक है, आप यदि कोई दूसरा रूट अपना सकते हो तो ईरान का जो एयर स्पेस है उसको प्लीज़ अवॉइड कीजिए, ये पूरे वेस्ट एशिया के अंदर में चल रहा है। और यही सारी एडवाइजरी फ्रांस के साथ साथ इंडिया, पोलैंड, रशिया, जर्मनी सब ने अपने नागरिकों से बोल दिया है ईरान के अंदर जो भी प्रेजेंट हैं कि फटाफट आप देश छोड़कर निकलें और या फिर उन देशों की जो एम्बेसीज हैं उनके साथ में कॉन्टैक्ट करें, क्योंकि सिचुएशन होने वाली है ज़्यादा गंभीर। तो दोस्तों आज के डिस्कशन में बस इतना ही है, यानी आज के हमारे इस पूरे वीडियो में एक शॉर्ट वीडियो है क्योंकि आज के न्यूज़पेपर में कुछ खास नहीं देखने को मिलेगा, आप भी न्यूज़पेपर उठाकर देख सकते हो, यही कॉमन आर्टिकल सभी जगह पर चर्चाओं में है। बाकी कल से अपना जो मतलब जैसे आर्टिकल पब्लिश होंगे वो डिस्कस किया जाएगा। आज आर्टिकल नहीं थे तो ये कॉमन सा इशू है जिसके बारे में डेफिनेटली पता होना चाहिए, आगे बहुत चर्चाएं होंगी और लिख कर रख लो, कल या परसों में आपको कुछ ना कुछ एडिटोरियल देखने को मिलने वाला है हमारे न्यूज़पेपर में इस टॉपिक से संबंधित। ठीक है, मैं इस वीडियो को एज अ सेपरेट रिकॉर्ड करना चाहता था, बट मैंने सोचा यहाँ पर चलो The Hindu Analysis के अंदर ही यहाँ पर इसको रिकॉर्ड करके आपके सामने प्रेजेंट किया जाए। ठीक है ना, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।